कटलेट्स बनाने के लिए ये हमने तीन उबले हुए आलू लिये हैं और ये मैने गोबिली है फूल गोबी इसको अच्छे से धो लिया है दो हरी मिर्चली है एक अद्रका टुकडा और पांच लसन की कलिया और ये मैने बत्वा लिया है बत्वे को मैने अच्छे से धो लिया और ये मेंने तीन चंबज ओट्स लिये हैं और तीन ही चंबज मेंने मेदा लिया है तो आई ए बनाते हैं, cutlers अदरक को कदूकस कर लूँगी बरीक सेट से अदरक को कदूकस किया है और अब मैं लस्टन को भी कदूकस कर लेती हूं ये मेरा अदरक ये हमारी गोबी भी कदुकस हो चुकी है अब मैं आलू को भी कदुकस कर लूँगी और ये हमारे आलू भी कदुकस हो चुके है और अब मैं ये हरी मिर्च को बारी कट कर लूँगी और ये हमारी हरी मिर्च भी कट हो चुकी है अब मैं बाथू को भी बारीक बारीक कट कर लूँगी ये भी मैं बरीक बरीक काट लूँगी इसमें ये हमारा बातु भी बारीक कट हो चुका है ये मैंने बाउल लिया है इसमें ये मैदा डाल दूँगी अब मैं इसमें पानी डालूँगी और ये हमारा घोल तियार हो चुका है ये देखो बिल्कुल अच्छे से घुल कर तियार हो गया है इसे मैं एक सैड में रख दूँगी अब मैं इसमें कुछ मसाले अड़ करूँगी जीरा, आदा चमच और नमक भी मैं आदा चमच ले रही हूँ आप अपने स्वाद मिसार नमक डाल सकते हैं काले मिर्च पौडर चुथाई चमच और आमचूर पौडर भी मैं चुथाई चमच डाल रही हूँ और अब मैं इसको मेक्स कर लूँगी अच्छे से और ये हमारा डो अच्छे से त्यार हो चुका है और इधर मैंने कड़ाई में ओईल को गरम होने के लिए रख दिया है मैंने हाथ पर थोड़ा सा ओईल लगा लिया है और अब मैं इसके कटलिस त्यार करूँगी मैं गोल सेफ में रखूँगी आप चाहे जिस परकार की आकारत में बना सकते हैं और यह हमारी कटलिस गोल हो चुके हैं यह मैंने एक प्लेट ली है इसमें मैं ओट्स डाल दूँगी हमारा गोल तयार है अब मैं एक बोल्ट इसमें डालूँगी और इस पर मैं ओट्स लगाऊंगी यह देखो इस लग चुके हैं हमारा ओइल गरम हो चुका है अब मैं इसको ओइल के अंदे लालूँगी तरह भी इसी परकार से करूँगी को भी मकढाई में डाल दूँगी इसी परकार से सारे बोल्स इसी परकार से मकढाई में डाल दी जाओंगी और यह मैंने सारे बोल्स डाल दिये हैं अपने और अब मैं इनको हिलाओंगी यह हमारे बोल्स देखो अच्छे से अच्छे से फ्राई हो चुके हैं मैं इने थोड़ा सा ब्राउन होने डूंगी और यह हमारे बोल्स कितने बढ़िया फ्राई हो चुके हैं अब मैं इने थे निकाल लूंगी बढ़े ही स्वाद लगते हैं खाने में यह हमारे बिल्कुल कितने बढ़िया से बन कर तियार हुए हैं इसे मैं एक तोड़ के दिखाऊंगी आपको यह देखो कितना बढ़िया लाज़ जवाब बन कर तियार हुआ है बाथू और ओट से हमने कटलेट्स बनाए हैं ये हमारे बाथू और ओट से कटलट बनकर तियार हो चुके हैं अगर हमारी वीडियो आपको अच्छी लगी तो लाइक करें शेयर करें और सस्क्राइब करना ना भूले धन्यवाद